तो बेटा लास्ट जो हमने ये फॉर्मूला पढ़ा था नंबर ऑफ़ यूनिट सेल्स निकालने का एन बाई जेड, ये उसी के ऊपर ये एक न्यूमेरिकल है। तो इसको देखिए स्टडी करते हैं। क्या कह रहा है, calculate the number of unit cells. Number of unit cells निकालने हैं। 54 ग्राम एल्यूमिनियम है। अब 54 ग्राम यानी मास दे दिया, मास मतलब बेटा डब्ल्यू दे दिया ऑफ एल्यूमिनियम। अब एल्यूमिनियम अगर दिया है तो वैसे एग्जाम्स में जब आता है तो उसका मोलिकुलर मास गिवन होता है, बाकी चलो आपको एल्यूमिनियम का याद भी होना चाहिए। तो एक तरह से एल्यूमिनियम देने से मतलब हमें एम की वैल्यू मिल गई। और इसने कहा सीसीपी अरेंजमेंट है, सीसीपी का दूसरा नाम है एफसीसी, मैंने ये पीछे भी हर वीडियो में बोला है। तो एफसीसी का रैंक कितना होता था वो अब आपको आना चाहिए बेटा, मैं पीछे भी दो तीन बार रिपीट करा चुका हूँ। चलो मैं फिर बोल देता हूँ एक बार। एफसीसी में पार्टिकल कहाँ होते हैं, कॉर्नर्स पे और फेसेस पे। तो कॉर्नर कितने होते हैं, एट, और कॉर्नर पे कितना पोर्शन बनता था, वन बाय एट। फेसेस कितने होते हैं, सिक्स, और फेस पे कितना पोर्शन बनता था, वन बाय टू। तो टू वन जो टू, टू ये थ्री बन जाएगा, ये वन बन जाएगा और थ्री प्लस वन फोर आ जाएगा। तो फोर आता है एफसीसी के लिए, ये याद हो जानी चाहिए पर बेटा अब बात। तो चलो नंबर ऑफ यूनिट सेल्स निकालने हैं। देखो नंबर ऑफ यूनिट सेल्स का फॉर्मूला क्या है, एन बाय जेड होता है। अच्छा एन बाई जेड आ गया फॉर्मूला इसका। और लेकिन अब हमें जेड तो पता है, जेड क्या होता है, रैंक, जो मैंने अभी बताया, एफ सी सी है, सी सी पी और एफ सी सी एक है तो फोर आ गया। लेकिन हमें एन निकालना है, तो एन निकालने के लिए हमें क्या क्या गिवन है, डब्ल्यू गिवन है, एम गिवन है। तो अब आप अपने माइंड में सोचा करो कि डब्ल्यू गिवन है, एम गिवन है और एन निकालना है, तो इन तीनों को लेकर कोई फॉर्मूला है क्या, है क्या, डब्ल्यू बाई एम जो मोल कंसेप्ट का जो प्लस वन में सिखाता था, W by M equals to N by N A, ये फॉर्मूला है। तो इस फॉर्मूले को हम लिखकर यहाँ से किसकी वैल्यू निकालना हमारा मोटिव है, एन की, तो एन की वैल्यू निकाल लेंगे। क्या फॉर्मूला बन गया, W by M into N A. अब डब्ल्यू यानी गिवन मास कितना आ गया, ये देखो 54, एवोगैड्रो नंबर होता है N A six point zero two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री, और एल्यूमिनियम का एटॉमिक मास होता है ट्वेंटी सेवन, तो ट्वेंटी सेवन आ गया। और इसको सॉल्व किया हमने तो हमारे पास ये आ गया बेटा, एन की वैल्यू कितनी आ गई, ये आ गई twelve point zero four into ten raised power twenty three. पर हमने तो निकालने नंबर ऑफ यूनिट सेल्स यानी एन बाय जेड, तो एन की वैल्यू तो आ गई twelve point zero four into ten raised power twenty three, और जेड यानी रैंक आ गया किसका, एफ सी सी का फोर, तो फोर से डिवाइड कर दो तो हमारे पास ये पार्टिकल्स बन गए three point zero one into ten raised to power twenty three unit cells आ गए हमारे पास। और नेक्स्ट, अच्छा ये नेक्स्ट आपको बेटा एक बेसिकली समझाया गया है न्यूमेरिकल्स में इन कुछ बात ध्यान रखने का। वो बेसिकली जो पीछे फॉर्मूला पढ़ा था आपने D equals to Z into M by A cube into N A, उसको लेकर है कि आपने बड़े न्यूमेरिकल्स जो न्यूमेरिकल्स होंगे उसमें बड़ी बात ये ध्यान रखनी है कि डेंसिटी को देखा करो हमेशा। अगर डेंसिटी की यूनिट दी हुई है ना ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में, यानी सीजीएस में तो आपकी एज लेंथ जो है वो सेंटीमीटर में होनी चाहिए। और जो मोलिकुलर मास है वो ग्राम पर मोल में होना चाहिए। अब ग्राम पर मोल मतलब जो आप याद करते हो वैल्यूज़ की, हाइड्रोजन का वन हो गया, एल्यूमिनियम का ट्वेंटी सेवन हो गया, कार्बन का ट्वेल्व, तो ये जो मासेस हम लर्न करते हैं वो इसी में होते हैं, सीजीएस में ही होते हैं, ग्राम पर मोल में होते हैं। तो वो तो तब तो आपने ये करना है। बेसिकली गड़बड़ बच्चे बेटा यहीं पे करते हैं, बाकी तो पता है आपको, ये आप छोटी क्लासेस से पढ़ते आ रहे हो कि एक चीज़ सेंटीमीटर में तो दूसरी भी सेंटीमीटर में लेनी है, लेकिन यहाँ पे गड़बड़ मत करना। अच्छा, गड़बड़ और बेसिकली ऐसे केस में होती है। उसने क्या क्या होता है, डेंसिटी के जी मीटर क्यूब में दी है। अब के जी और मीटर मतलब एस आई, तो ए भी मीटर में लेना। अच्छा, ए तो आपको पता लग जाएगा, चलो मीटर में लेना है, लेकिन एम का ध्यान रखना, क्योंकि एम जैसे कार्बन है ना, तो कार्बन का हम क्या याद करते हैं, ट्वेल्व, लेकिन अगर डेंसिटी के जी में है तो ट्वेल्व नहीं लेना है, फिर ट्वेल्व को थाउजेंड से डिवाइड कर देना है, यानी ten raise to power minus three करना है। क्यों? क्योंकि ट्वेल्व तो ग्राम में होता है, पर हमें तो के जी में लेना है, तो इसलिए थाउजेंड से डिवाइड करके फिर वैल्यू को यूज़ करना है। जैसे ये देखो मैंने ये बताया भी है कि अगर डेंसिटी के जी में होगी ना, तो जैसे कार्बन है, कार्बन का ट्वेल्व नहीं लेना, इंटू टेन की पावर माइनस थ्री करना। इस तरह से एल्यूमिनियम का ट्वेंटी सेवन होता है तो ट्वेंटी सेवन नहीं लेना, twenty seven into ten raise to power minus three K G per mole, ऐसे करना है आपने। और नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट ये टॉपिक है इम्परफेक्शन इन सॉलिड्स। अब इम्परफेक्शन का मतलब क्या होता है, खराबी आ जाना। तो नॉर्मली क्या होता है, जब भी कोई सॉलिड बनता है ना, क्रिस्टल बनाए जाते हैं, तो उसमें कुछ ना कुछ खराबी आती ही है, चाहे वो हाई टेम्परेचर पे बनाया जाए, चाहे लो पे बनाया जाए, चाहे बिल्कुल फास्ट बनाया जाए, चाहे काफ़ी स्लो बनाया जाए, उसमें कुछ इम्परफेक्ट इम्परफेक्शंस यानी कुछ ना कुछ खामियां रह जाती हैं। खामियों का मतलब या प्रॉब्लम्स का मतलब यहाँ पे ये है कि इम्परफेक्शन का मतलब ये है कि पार्टिकल्स को जैसा होना चाहिए था, जो उनकी एक आइडियल अरेंजमेंट होनी चाहिए थी, जिस जगह पे उनको बैठना चाहिए था, वो उस जगह पे प्रेजेंट नहीं होते हैं। तो जब पार्टिकल जो एक उसकी आइडियल जगह थी कि पार्टिकल इस तरह से बैठे होने चाहिए थे इस इस जगह पे, वो वहाँ से ना हो, उनमें कुछ बदलाव आ जाए, तो हम कहते हैं क्रिस्टल में क्या आ गई, इम्परफेक्शन आ गई। तो ये है। तो ये बेटा स्टार्टिंग में जो ये बताया हुआ है ना, ये जस्ट ऐसे रीड करना, इसमें कोई ख़ास बात नहीं है, बस यही जो मैंने बोला कि क्रिस्टल में डिफेक्ट आना ही होता है, चाहे वो स्लो बनाओ चाहे फास्ट बनाओ, तो वो चीज़ बताइए। मेन आपका ये यहाँ से स्टार्ट होता है इस पॉइंट से कि these defects यार आर बेसिकली, ये जो इम्परफेक्शंस की बात कर रहा है कि these defects are basically irregularities in the arrangement of constituent particles. तो बेसिकली अगर आपको पूछता है कि इम्परफेक्शन क्या है, तो आपने ये बताना है इम्परफेक्शंस क्या होती हैं, इरेगुलरिटीज़। इरेगुलरिटीज़ भी रेगुलर मतलब रेगुलर का, इरेगुलरिटी का क्या मतलब हो जाएगा, इरेगुलरिटी मतलब कि जो नॉर्मल होना चाहिए था वैसा नहीं है, तो उसको कहेंगे कि इरेगुलरिटी आ गई। किसमें इरेगुलरिटी आ गई? पार्टिकल्स की अरेंजमेंट में। तो यही इसको हम इम्परफेक्शन कहेंगे। मैं एक बार फिर बोल देता हूँ क्या कहा मैंने, इम्परफेक्शन आने का मतलब पार्टिकल को जैसे वहाँ पे होना चाहिए था वो उस तरह से प्रेजेंट नहीं है, तो वो इरेगुलरिटी हो गई। अच्छा, ये जो डिफेक्ट हैं या ये जो इम्परफेक्शन है, कहता है दो टाइप्स के होते हैं, कौन कौन से, पॉइंट डिफेक्ट और लाइन डिफेक्ट। बेटा कोई मुश्किल काम नहीं है, ये नाम पे ही ध्यान देना, पॉइंट और लाइन, इन पे ध्यान देना, इन्हीं से आप समझ जाओगे। देखो पॉइंट का मतलब है कोई पर्टिकुलर जगह, तो बस वही है कि पॉइंट डिफेक्ट का मतलब क्या हुआ कि पूरे क्रिस्टल में किसी पर्टिकुलर जगह पे, किसी पर्टिकुलर पॉइंट ही वर्ड भी यूज़ कर देना चाहिए कि किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे। अब पॉइंट कहने का मतलब है कि कोई एक आधे एटम पे की या एक आधे पार्टिकल की पोजीशन जो है वो, जो है वो मिसिंग है, तो इस तरह से आप कह सकते हो। तो ये पॉइंट डिफेक्ट है। ये देखो, point defects are the irregularities और डेविएशन। डेविएशन का मतलब भी होता है कि बदलाव कर देना, उससे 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 अलग हो जाना। फ्रॉम किससे अलग हो जाना? From ideal arrangement. Ideal क्या होता है? आइडियल का मतलब कि जैसी होनी चाहिए थी, अराउंड अ पॉइंट और an atom in a crystalline substance. तो पूरे क्रिस्टल में किसी एक पॉइंट पे या एक एटम की पोजीशन में कोई चेंज आ जाए, जो उसकी अरेंजमेंट होनी चाहिए थी वैसी ना रहे, तो उसको हम कहेंगे कहता पॉइंट डिफेक्ट। और दूसरा क्या नाम लिया था? Line defect. Line का मतलब ये हो जाएगा कि पूरी रो में गड़बड़ आ गई। पॉइंट का मतलब तो ये हुआ किसी किसी जगह पे, और लाइन का मतलब हुआ पूरी रो में प्रॉब्लम आ गई। तो जैसे मैथ्स में पढ़ा होगा आपने रो और कॉलम मैट्रिसेस में, तो वैसे समझ सकते हो कि पूरी रो या पूरा कॉलम बोल दो, उसी में दिक्कत आ गई, उसी मतलब जैसे या तो पूरी रो के ही पार्टिकल जो हैं वो गायब हो गए, या एक ऐसी रो बन गई जहाँ पार्टिकल होने नहीं चाहिए थे पर पार्टिकल आ गए, तो ये पूरी रो में गड़बड़ हो गई, तो वो लाइन डिफेक्ट हो गया। तो सिंपल ये है, ये देखो, whereas line defects are irregularities or deviation from ideal arrangement in entire row of lattice points. Uh, these irregularities are called crystal defects. इनको कहना है हमने, क्या कहना है? क्रिस्टल डिफेक्ट्स कहना है। अच्छा, क्रिस्टल डिफेक्ट्स दोनों को कहा, मतलब पॉइंट डिफेक्ट को भी और लाइन डिफेक्ट को भी। अच्छा, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट हमारे पास आते हैं टाइप्स ऑफ पॉइंट डिफेक्ट्स। तो ये जो हमारे पास पॉइंट डिफेक्ट्स हैं, अब पीछे पड़ा जैसे हमने दो तरह के डिफेक्ट हैं, पॉइंट और लाइन। तो बेसिकली हमारे सिलेबस में ना अब आगे पॉइंट डिफेक्ट ही है, लाइन डिफेक्ट नहीं है हमारे सिलेबस में। तो point defects can be classified into three types, stoichiometry, impurity और नॉन स्टोइकोमेट्री। तीन तरह के हैं, तो मैं तीनों को मतलब आपको समझाता चलूँगा। पहले स्टोइकोमेट्री की बात कर लेते हैं। स्टोइकोमेट्री का मतलब पता क्या होता है? स्टोइकोमेट्री का मतलब होता है कि रेशो नहीं बिगड़ेगी। रेशो नहीं बिगड़ेगी का मतलब मैं ऐसे समझा देता हूँ, जैसे मान लो आपके पास एन ए सी एल का क्रिस्टल है, उसमें पचास पचास एन ए सी एल है, तो गड़बड़ हो मतलब आइडियल अरेंजमेंट ऐसे समझ लो कि होना क्या चाहिए था, फिफ्टी एन ए होने चाहिए थे, फिफ्टी सी एल हो गए। मान लो कुछ प्रॉब्लम हो गई, दो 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 रिमूव हो गई, यानी फोर्टी एट एन ए रह गए और फोर्टी एट ही सी एल रह गए। तो ओवरऑल रेशियो में थोड़ी ना कोई फ़र्क पड़ा। एन ए और सी एल वैसे भी फिफ्टी रेशियो फिफ्टी यानी वन रेशियो वन ही रहने चाहिए थे। अगर दो दो चले भी गए तो डिफेक्ट तो आ गया, मतलब मैं कह रहा हूँ आइडियली फिफ्टी होने चाहिए थे, पर दो पार्टिकल मिस हो गए तो कम तो हो गए पार्टिकल, लेकिन रेशियो तो वही रही ना। तो जब इस तरह से यानी जो रेशियो होती है कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स की उसमें कोई फ़र्क ना पड़े तो हम कहते हैं स्टोइकोमेट्री मेंटेन रही। तो ये जो डिफेक्ट्स होते हैं स्टोइकोमेट्री डिफेक्ट्स, इनमें ऐसा ही होता है, यानी जो रेशियो होती है एक तरह की पार्टिकल्स की उसमें कोई चेंज नहीं आता है। तो आपने सिंपल चाहे ऐसे ही बता देना, these are the point defects which does not disturb, ये डिस्टर्ब वर्ड होगा, इसको ठीक कर लेना, which do not disturb the stoichiometry of the solid. They are also called intrinsic. Intrinsic का मतलब बाहर से किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ी, वो क्रिस्टल रखा था, क्रिस्टल में अपने आप ही किसी एक्सटर्नल जगह की फैक्टर की वजह से वो डिफेक्ट नहीं आया, बस अपने आप ही हो गया वो, तो उसको कहते हैं इंट्रिंसिक। तो इन्हीं फैक्ट, ये जो स्टोइकोमेट्री है कहता है, इसी का दूसरा नाम है इंट्रिंसिक डिफेक्ट भी कह देते हैं इसको, और थर्मोडायनेमिक डिफेक्ट। थर्मोडायनेमिक का थर्मो, थर्मो मतलब हीट, डायनेमिक मतलब मूवमेंट, तो ये चीज़ आ गई। या तो कहता है इंट्रिंसिक कह दो, इंट्रिंसिक का मतलब अपने आप ही हो जाएगा, किसी बाहर से कोई चीज़ ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। या थर्मोडायनेमिक, थर्मोडायनेमिक का मतलब हो गया कि हीट मिली और हीट से पार्टिकल्स, डायनेमिक मतलब मूव, थर्म मतलब हीट, डायनेमिक मतलब मूव, तो हीट मिली और पार्टिकल मूव कर गए। मूव कैसे करके, वो अपनी जो जिस जगह पे उनको होना चाहिए था वो उसको छोड़ के कहीं और निकल गए, तो वो हो गया थर्मोडायनेमिक डिफेक्ट। अच्छा, basically these are of two types. अब ये स्टोइकोमेट्री भी दो तरह के हैं कहता, वैकेंसी। अच्छा, मैं पहले ना यहाँ पे एक बात क्लियर कर देता हूँ, ये जो अब मैं पढ़ाने जा रहा हूँ ना वैकेंसी डिफेक्ट, और अगला होगा बेटा इंटरस्टिशियल, तो ये हैं नॉन आयनिक के लिए। किन के लिए? नॉन आयनिक सॉलिड्स के लिए हैं। तो ये चाहे आप यहाँ पे लिख देना ऐसे ब्रैकेट में फोर नॉन आयनिक सॉलिड यहाँ पे लिख देना, और यहाँ पे भी लिख देना यही चीज़ इंट्रिंसिक में भी यहाँ पे ब्रैकेट में फोर नॉन आयनिक सॉलिड। तो चलो मैं बताता हूँ और मैं फिर भी दोबारा फिर बोल दूंगा। तो पहले वैकेंसी डिफेक्ट, और यहाँ पे ब्रैकेट में क्या लिखने को कहा मैंने, फोर नॉन आयनिक सॉलिड, ये नॉन आयनिक के लिए बात कर रहे हैं। तो वैकेंसी क्या होता है, वैकेंसी का मतलब बताओ पहले। वैकेंसी का मतलब होता है खाली जगह। तो जब क्रिस्टल में खाली जगह होनी तो नहीं चाहिए थी आइडली, लेकिन कुछ खाली जगह मिल जाए तो हम कहते हैं कि इस क्रिस्टल में तो वैकेंसी डिफेक्ट है। सिंपल सा है मतलब बेटा। जैसे देखो मैं एक बात समझाता हूँ, जैसे मान लो ऐसे है, जैसे ए पार्ट ये लो, ये एक क्रिस्टल है और इस तरह से ले लो, ये एक क्रिस्टल है ऐसे, ए ए ए, ये मैंने क्रिस्टल रखा है एक, और इसमें कुछ पार्टिकल्स हैं, ए पार्टिकल्स हैं। तो देखो ये दो जगह देख रहे हो आप, एक ये और एक ये, यहाँ पे पार्टिकल को होना चाहिए था। जैसे ये पार्टिकल है तो इधर भी तो होना चाहिए था, और इसी तरह से अगर ये पार्टिकल है तो इधर भी तो होना चाहिए था। पर ये जो जगह आई, मैं इनको देखो कलर्ड कर रहा हूँ, तो ये जो दो जगह बनी, ये दो जगह जहाँ पे पार्टिकल को होना तो चाहिए था पर है नहीं। तो जब पार्टिकल अपनी नॉर्मल पोजीशन पे ना हो, उस वहाँ से मिसिंग हो, तो हम कहेंगे वैकेंसी डिफेक्ट हो गया। और क्योंकि बेटा पार्टिकल गायब हैं तो नेचुरली मास भी कम हो जाएगा ओवरऑल क्रिस्टल का। और डेंसिटी क्या होती है, मास बाय वॉल्यूम। तो अगर मास कम हो गया तो डेंसिटी कम होगी। तो ये इसका एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है वैकेंसी डिफेक्ट का। और वही देखो एक बार पढ़ भी लेते हैं, चलो। When some of the lattice sites, lattice sites क्या होती हैं, पार्टिकल्स की जो जगह होती थी उसको बोलते हैं लैटिस साइट्स, are vacant. Vacant मतलब खाली पड़ी हुई हैं, जो पार्टिकल्स की जगह थी, लैटिस साइट क्या है, पार्टिकल्स की जगह, वो वहाँ पे पार्टिकल होना चाहिए था पर है नहीं, खाली पड़ी हुई हैं। The crystal is said to have vacancy defect, तो हम कहेंगे क्रिस्टल में क्या आ गया, वैकेंसी डिफेक्ट आ गया। और जैसे मैंने समझाया बेटा, पार्टिकल्स चले गए तो मास भी कम हो गया, मास कम हो गया तो डेंसिटी भी कम हो गई। तो this results in decrease in density of the substance, इससे डेंसिटी कम हो जाएगी। और दिस, अच्छा ये ये डिफेक्ट नॉर्मली कब आएगा, हीट करने पे, क्योंकि हीट करने से क्या होता है बेटा, पार्टिकल्स की मूवमेंट बढ़ती है, काइनेटिक एनर्जी बढ़ती है, तो जिसकी वजह से वो छोड़ के चले जाते हैं। तो वही ये समझाया गया है कि वैकेंसी डिफेक्ट कब होगा, हीटिंग पे होगा। कब होगा ये वैकेंसी डिफेक्ट, हीटिंग पे। तो ये चीज़ समझाइए, this defect can also develop when substance is heated. अच्छा चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हमारे पास कौन सा आ गया, इंटरस्टिशियल डिफेक्ट। अब इंटरस्टिशियल किसको कहते थे, इंटरस्टिशियल साइट पॉइंट था। इंटरस्टिशियल साइट कहते हैं वॉइड को, खाली जगह जो होती है उसको कहते हैं इंटरस्टिशियल साइट। तो इंटरस्टिशियल डिफेक्ट में क्या होगा कि कुछ पार्टिकल्स जो हैं, चलो मैं ऐसे एग्जांपल से समझाता हूँ पहले। जैसे ये ए ए ए ए ए ए ए ए, इस तरह से क्रिस्टल है। अब क्रिस्टल है तो ये जो वॉइड है, ये जो बीच की खाली जगह है, ये खाली रहनी चाहिए थी, लेकिन क्या हुआ, एक जगह पे पार्टिकल आ गया, यानी नॉर्म यहाँ ये होनी तो खाली चाहिए थी जैसे ये है, लेकिन यहाँ पे खाली के बजाय एक पार्टिकल फिट हो गया। तो ये जो डिफेक्ट होगा कि पार्टिकल होना तो नहीं चाहिए था इंटरस्टिशियल साइट पे, इंटरस्टिशियल साइट मतलब वॉइड पे होना तो नहीं चाहिए था, पर आ गया। तो ऐसे केस को हम कहेंगे ये क्या आ गया, इंटरस्टिशियल डिफेक्ट आ गया। तो देखो, और एक और बात, क्योंकि पार्टिकल बढ़ गया था बेटा, पार्टिकल बढ़ गया तो मेरे को ये बताओ, पार्टिकल मतलब होना नहीं चाहिए था पर आ गया है वॉइड पे, तो वो आ गया, एक्स्ट्रा पार्टिकल आ गया तो मास बढ़ गया, और मास बढ़ेगा तो डेंसिटी बढ़ जाएगी। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसका। देखिए When some constituent particles occupy an interstitial site, यानी कुछ पार्टिकल्स जो हैं वो किस जगह पे आ जाएं, इंटरस्टिशियल साइट पे आ जाएं। इंटरस्टिशियल साइट क्या होती थी, वॉइड होता था। The crystal is said to have interstitial defect, तो हम कहेंगे क्रिस्टल में क्या आ गया, इंटरस्टिशियल डिफेक्ट आ गया। This defect increases the density of substance, क्योंकि पार्टिकल बढ़ गया है तो मास बढ़ेगा, मास बढ़ेगा तो डेंसिटी भी बढ़ेगी। तो ये थे बेटा नॉन आयनिक के लिए। और नेक्स्ट हमारे पास आते हैं आयनिक सॉलिड्स के लिए। Ionic solids must always maintain electrical neutrality, यानी जब भी आयनिक सॉलिड में डिफेक्ट आता है वो एक चीज़ पे फ़र्क नहीं पड़ेगा, किस पे, इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। मतलब टोटल पॉजिटिव चार्ज और टोटल नेगेटिव चार्ज हमेशा सेम रहते हैं। तो अब इसमें आयनिक सॉलिड्स में क्या होता है, ये देखो, ये बताया इसने, कहता है जैसे नॉन आयनिक में, मैंने पीछे बोला था वो नॉन आयनिक थे, नॉन आयनिक में कौन से हुए, वैकेंसी और इंटरस्टिशियल हुए। कहता है लेकिन आयनिक में कौन से होते हैं, फ्रैंकल और स्कॉटकी डिफेक्ट होते हैं। तो ये फ्रैंकल और स्कॉटकी जो हैं ये आयनिक के लिए हैं। तो अब पहले फ्रैंकल डिफेक्ट पढ़ लेते हैं। फ्रैंकल में क्या होता है, बड़ा आसान है, मैं एक एग्जांपल से समझाता हूँ, ध्यान देना। फ्रैंकल में इस तरह से होता है बेटा, जैसे ही मैं ये क्रिस्टल लिख रहा हूँ, A G positive C L negative, A G positive और सी एल नेगेटिव, इस तरह से क्रिस्टल है। अब यहाँ पे खाली रह गई जगह, यहाँ पे आ गया, यहाँ पे सी एल नेगेटिव आना चाहिए बेटा, पॉजिटिव के साथ नेगेटिव आएगा, तो यहाँ सी एल नेगेटिव, अच्छा सॉरी एक, एक मिनट बेटा मैं फिर से बताता हूँ। जैसे ये लिखा मैंने A G positive C L negative, फिर ए जी पॉजिटिव और सी एल नेगेटिव। अब यहाँ पे पॉजिटिव है ना तो यहाँ नेगेटिव लिखना है, तो ये सी एल नेगेटिव, और यहाँ पे कौन आएगा बताओ, ए जी पॉजिटिव, पर वो ए जी पॉजिटिव नहीं है, वो मिसिंग है। और वो ए जी पॉजिटिव पता कहाँ चला गया, इधर आ गया, इधर मतलब ये वॉइड पे आ गया, तो ये जो ए जी पॉजिटिव आया ये वॉइड पे आ गया, और यहाँ कौन आएगा, सी एल नेगेटिव। इस तरह से यहाँ पे कौन आएगा, ए जी पॉजिटिव। तो ये जो डिफेक्ट हुआ ना, ये फ्रैंकल डिफेक्ट है, और ये आयनिक सॉलिड में लेना, आयनिक मतलब पॉजिटिव और नेगेटिव वाले में। तो देखो ए जी मतलब क्या हुआ फ्रैंकल डिफेक्ट में, पार्टिकल ने अपनी नॉर्मल पोजीशन छोड़ दी और कहाँ चला गया, वॉइड पे चला गया। तो जब ऐसा केस बन जाए कि अपनी नॉर्मल पोजीशन छोड़ के वो वॉइड पे चला जाए, जैसे ए जी पॉजिटिव, तो इसको कहेंगे फ्रैंकल डिफेक्ट। और एक और बात, फ्रैंकल डिफेक्ट में क्या हुआ, ये देखो ये जगह खाली कर दी इसने, खाली कर दी तो ये वैकेंसी डिफेक्ट हुआ, खाली कर दी ना जगह, जगह खाली हो गई तो ये वैकेंसी डिफेक्ट हुआ। और साथ में क्योंकि पार्टिकल वॉइड में भी पहुंच गया तो ये इंटरस्टिशियल डिफेक्ट हो गया। तो ये चीज़ है फ्रैंकल डिफेक्ट। तो देखो The defect is shown by ionic solid, जो मैं शुरू से बता रहा हूँ। और हाँ, एक और चीज़, वॉइड कैसा होता था बेटा, छोटा होता था या बड़ा होता था साइज़ में? तो वॉइड छोटा होता है, और छोटा होता है तो उस पर जाएगा भी कौन बताओ, कटायन या अनायन? कटायन जाएगा बेटा। क्यों? कटायन और अनायन में छोटा कौन होता है? कटायन। तो वही ये बताया है, the smaller ion यानी कि कटायन is dislocated. Dislocated मतलब जगह अपनी चेंज करेगा, एक जगह से दूसरी जगह, from its normal site, normal site मतलब जहाँ उसे होना चाहिए था, to an interstitial site. Interstitial site मतलब वॉइड पे चला गया। एक बार फिर से देख लो, तो इस डिफेक्ट में क्या होता है, जो छोटा आयन होता है, छोटा आयन यानी कटायन, वो कहता है डिसलोकेट हो जाता है। डिसलोकेट मतलब अपनी जगह से हिल जाता है, और कहाँ से कहाँ हिलता है, कहता है अपनी नॉर्मल पोजीशन से इंटरस्टिशियल साइट पे यानी वॉइड पे चला जाता है। अच्छा, it creates a vacancy defect. Vacancy हुआ वहाँ पे, कैसे हुआ बेटा, मैंने बताया भी था, क्योंकि अपनी जगह छोड़ के चला गया, तो जगह खाली कर गया तो वो वैकेंसी हुआ। एट इट्स ओरिजिनल साइट, देखो ये वर्ड्स इंग्लिश में समझना है, ओरिजिनल मतलब जो उसकी शुरू वाली पोजीशन थी जिसको वो छोड़ के गया, वहाँ तो वैकेंसी बना दी। And an interstitial defect at its new location, और जहाँ पे वो पहुँच गया यानी वॉइड पे जहाँ पे वो पहुँच गया तो वहाँ पे इंटरस्टिशियल डिफेक्ट हो गया। तो इस तरह से फ्रैंकल में दोनों डिफेक्ट हो गए, वैकेंसी भी हो गया और इंटरस्टिशियल भी हो गया। और ये देखो, Frenkel defect is also called dislocation defect. अब थोड़ा दिमाग खुद लगाओ बेटा, डिसलोकेशन क्यों कहा? क्योंकि पार्टिकल अपनी पोजीशन एक जगह से छोड़कर दूसरी जगह पे गया, रहा वो क्रिस्टल के अंदर है, क्रिस्टल को छोड़ के नहीं गया, रहा वो क्रिस्टल के अंदर ही, बस क्रिस्टल के अंदर ही उसने अपनी एक जगह छोड़ी और दूसरी जगह पे पहुँच गया। अच्छा, it does not change the density of solid, बिल्कुल डेंसिटी में कोई चेंज नहीं आया। क्यों चेंज नहीं आया बेटा? क्योंकि पार्टिकल ने सिर्फ क्रिस्टल के अंदर जगह बदली है, पार्टिकल क्रिस्टल को छोड़ के बाहर नहीं गया कि उसका मास कम हो जाएगा, तो इसलिए it does not change the density of a solid. Frenkel defect is shown by ionic substances in which there is a large difference in size of ions. तो फ्रैंकल डिफेक्ट कौन दिखाएँगे? कहता वही दिखाएँगे जहाँ आयंस, आयंस मतलब कटायन और अनायन के बीच में साइज का डिफरेंस काफ़ी हो। मतलब मेन बात क्या है, देखो कटायन को जाना है वॉइड के अंदर, तो कटायन वॉइड के अंदर तभी जाएगा अगर कटायन का साइज़ कैसा होगा, छोटा। तो ये वही कहना चाह रहा है बेसिकली कि कटायन का साइज़ छोटा होना चाहिए और अनायन का साइज़ बड़ा होना चाहिए, ताकि कटायन का साइज़ छोटा होगा तभी तो वो वॉइड में जा पाएगा ना। तो ये कहना चाह रहा है। और इसके एग्जाम्पल देखो, जेड एन एस आ गया, ए जी सी एल आ गया। क्यों ये एग्जाम्पल है कहता, क्योंकि ये जेड एन टू पॉजिटिव और ए जी पॉजिटिव जो हैं इनके साइज़ छोटे होते हैं। और इसके बाद देखो नेक्स्ट आ गया हमारे पास, हाँ, Z N two positive and A G positive are of small size, group eleven के हैं। अच्छा ये सिखाया भी है बेटा, क्योंकि आपको याद होगा लेफ्ट टू राइट जाने से साइज़ छोटा होता जाता है, तो ग्रुप वन वाले बड़े होते हैं ना, यानी सोडियम वगैरह, सोडियम पोटेशियम वो बड़े हैं। जैसे जैसे आप आगे जाओगे और ग्रुप इलेवन तक पहुँचते पहुँचते तो काफ़ी छोटा साइज़ हो जाता है। तो इनका क्योंकि छोटा साइज़ है इसीलिए ये वॉइड पे जा पाते हैं, और वॉइड पे जा पाते हैं तो इसीलिए तो ये फ्रैंकल डिफेक्ट दिखाते हैं इन कंपाउंड, इन कैटायंस के जो कंपाउंड्स होते हैं, ionic compounds. So they Ag positive are of small size, so they can move to void, can not नहीं बेटा, ये नोट हटा देना यहाँ से। So they can move to void, hence their halide show Frenkel defect. ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा, इसको नोट कर लेना, नोट नहीं आएगा यहाँ पे, तो ये ध्यान रखना। तो जेड एन टू पॉजिटिव और ए जी पॉजिटिव के जितने आयनिक कंपाउंड्स होंगे वो फ्रैंकल में डालने हैं आपने। क्यों डालने हैं? क्योंकि इन कैटायंस का साइज़ छोटा होता है, साइज़ छोटा होता है तो वो वॉइड पे मूव करके जा सकते हैं और इसलिए वो फ्रैंकल दिखाएंगे। तो यहाँ पे सो दे कैन आएगा।